नमस्कार दोस्तों, एक और वीडियो लेके आया हूं मैं। आज मैं आपको बताऊंगा कि लॉन्ग स्ट्रेडल से क्यों बचना चाहिए, लॉन्ग स्ट्रेडल क्यों अपने लिए खतरनाक है बजट वाले दिन, विशेषकर बजट वाले दिन। तो हम थोड़ा सा इस पे ज्यादा चर्चा करेंगे और ये इम्पोर्टेंट भी है क्योंकि मेरे पास व्हाट्सएप पे काफी कमेंट आए पिछले वीडियो के बाद में कि लोग कह रहे हैं कि लॉन्ग स्ट्रेडल क्यों, क्योंकि मार्केट है अगर वन डायरेक्शनल मूव देने वाला है तो लॉन्ग स्ट्रेडल तो बेनिफिट देने वाला ही है। अगर मार्केट को एक साइड का बेनिफिट देना है तो इसका मतलब लॉन्ग स्ट्रेडल में एक साइड तो रेटें बढ़ेंगी, एक साइड रेटें गिरेंगी तो इतनी नहीं गिरेंगी, तो हमें बेनिफिशियल रहेगा। तो इसको लेकर संशय है, तो मैं ये क्लियर करने के लिए एक अलग से ये डेडिकेटेड वीडियो बना रहा हूँ। और स्पेशली मैं ये बताने वाला हूँ कि लॉन्ग स्ट्रेडल इसी दिन के लिए क्यों खतरनाक है। ठीक है, मार्केट में फिलहाल बहुत ज्यादा स्ट्रेच हो चुका है, काफी ज्यादा मार्केट में प्राइजेस, मतलब फियर है, मार्केट काफी ऊपर और नीचे जा, जा सकता है, एक रेंज बढ़ी हुई रेंज है क्योंकि बजट का टाइम है, दो दो हजार ढाई ढाई हजार, और अगर मार्केट में फियर बढ़ता है और ये रेंज बढ़ती है, ऑलरेडी प्राइस स्पाइक मार जाते हैं ऑप्शंस के और काफी स्ट्रेच हो चुके होते हैं, तो मार्केट में जो प्रीमियम बढ़ना है वो ऑलरेडी बढ़ चुके हैं और मैक्सिमम अपनी बैंड पे हैं। अब इससे ज्यादा स्ट्रेच नहीं किया जा सकता। मैं आपको इसके उदाहरण के तौर पे भी बताऊंगा कि मार्केट में अभी हम क्या मतलब संभावनाएं हैं, क्या क्या हो सकता है। तो मार्केट में अगर अभी भी हम प्रीमियम देखें तो देखो अराउंड एटीएम देखते हैं सैंतीस सात सौ नौ सात सौ के आसपास ये चल रहा है, छह सौ चौहत्तर सात सौ के आसपास ये चल रहा है। फिलहाल सात सौ के आसपास तो एटीएम ही चल रहा है अपना। अगर हम अपना प्लान करते हैं कि हम कॉल और पुट को बाय कर लेते हैं, ठीक है, और उसके बाद में हमने पिछले वाले वीडियो में देखा है कि पिछले कई सालों से स्टार्टिंग के दो तीन घंटे चार घंटे तो वैसे रेंज बाउंड रह जाता है, उसके बाद में मार्केट वॉलेटिलिटी लेके आता है। और वॉलेटिलिटी ऐसा नहीं कि एक ही डायरेक्शन में प्ले हो जाएगी, मार्केट ऊपर भी जाएगा नीचे भी जाएगा, और ये एक बायर्स के लिए खतरनाक है। अगर हम कोई कॉल पुट लेते हैं अराउंड अगर सात सौ रुपए के आसपास अगर हम कोई कॉल पुट उठा लेते हैं, ठीक है, सात सौ रुपए की कॉल और सात सौ रुपए की पुट हमें मिल गई, मार्केट बाय चांस ऊपर चला गया, ठीक है, हमने एक्सपेक्ट किया 500 पॉइंट और ऊपर चला गया, तो क्या होगा, ये कॉल है ये हमारी आईटीएम बन जाएगी, ये पुट है ये हमारी ओटीएम बन जाएगी, इसका प्राइस बढ़ गया। अब मान लो ये कॉल है सात सौ रुपए के आसपास कॉल है, अब ये कॉल ऊपर गई तो हमारी ये कॉल बढ़ के हो गई साढ़े नौ सौ के आसपास, ठीक है, तो वैसे ही ये कॉल ये भी तो घटेगी, ये घट के हमारी साढ़े चार सौ के आसपास आ गई। तो ये मार्केट में ऑलरेडी प्रीमियम स्ट्रेच है, ये उस दिन ज्यादा तेजी से गिरेगा बजाय इसके बढ़ने के। जहां यहाँ ये दिख रहा है ना आज का सिनेरियो, ये नहीं रहेगा, ये उससे भी ज्यादा गिरेगा। अगर फिर भी हम ये सिनेरियो लेते हैं तो साढ़े चार सौ सात सौ हमें कितना गेन मिला, कितना नुकसान हमारा यहाँ हुआ, ढाई सौ पॉइंट का।
और यहाँ पे हमें देख रहे हैं तो साढ़े सात सौ से लेके साढ़े नौ सौ हमें प्रॉफिट कितना हुआ, ढाई सौ पॉइंट का। तो ओवरऑल हम सम टू सम गेम में ही रहे, और वो भी कितना मोमेंट देख लिया हमने, 500 पॉइंट का मोमेंट देख लिया और हम सम टू सम गेम में हैं। तो क्या बेनिफिट है लॉन्ग स्ट्रेडल में? मैंने क्यों कहा कि ये इस दिन डेंजर है? मार्केट में ग्रीड काफी दिन से हावी है बजट को लेके, और एक फियर भी है कि मार्केट 2000 पॉइंट भी जा सकता है, जा सकता है। रिटेलर को यही चीज अट्रैक्ट करती है। रिटेलर्स दूर दूर तक की पुटें और कॉलें पंद्रह पंद्रह रुपए की, बीस बीस रुपए की, पच्चीस पच्चीस रुपए, पचास पचास रुपए की खरीद के बैठ जाते हैं इस उम्मीद में कि मार्केट दो तीन हजार की छलांग मार जाएगा। और हमें एक्चुअल में आपको पता है कि जो ज्यादा उम्मीदें करी जाती हैं वो चीजें मार्केट में कभी होती नहीं है। ये स्पष्ट है कि रिटेलर्स जिस साइड ज्यादा लोग रहेंगे वो चीज नहीं होगी, क्योंकि मार्केट में विनिंग गेम यही है कि 95% लोग लूज ही करते हैं, रिटेलर लूज ही करते हैं, 5% स्मार्ट मनी पैसा कमाता है, और पचानवे परसेंट की सोच ये रहती है कि मार्केट एक साइड जाएगा और हमें पैसा मिल जाएगा, हम स्ट्रेडल डाल देते हैं, लॉन्ग स्ट्रेडल डाल देते हैं। तो मार्केट में ये फियर है, जो ये ग्रीड है, ये मार्केट की लेंथ जो बड़ी है ये अभी अचानक नहीं बढ़ी है, ये पहले से ही मार्केट में पता था कि बजट आने वाला है, तो मार्केट में ऑलरेडी प्रीमियम स्ट्रेच हो रखे हैं। अब आप बजट वाले दिन जाओगे जहाँ मार्केट में सिर्फ आपको वॉलेटिलिटी ज्यादा मिलेगी, एक डायरेक्शन भी मिलेगा, तो प्रीमियम्स नहीं बढ़ पाएँगे क्योंकि प्रीमियम ऑलरेडी स्ट्रेच्ड है। अगर प्रीमियम ऑलरेडी स्ट्रेच है तो हमें क्या प्रॉफिट देगा? और जब से ये जो अभी प्रीमियम्स हम कॉल सेल करते हैं, पुट सेल करते हैं, जब से ये मार्जिन का रूल लागू कर दिया ना सरकार ने, उसके बाद में तो सेल कर, सेलिंग करना तो बहुत ज्यादा हमारे लिए डिफिकल्ट हो गया, एक रिटेलर्स के लिए या हम जैसों के लिए सेलिंग करना बहुत ज्यादा डिफिकल्ट हो गया। हमारे पास ऑप्शन ही बाइंग का बचता है, तो मैक्सिमम रिटेलर जा भी बाइंग की साइड ही रहे हैं। तो सेलर को सेलिंग सेलर जो है उनको बेनिफिट मिलने वाला है, यानी कि वो कम्युनिटी वैसे ही पाँच सात परसेंट दस परसेंट रहेगी, सेलिंग कम हो रही है और सेलिंग कर नहीं पा रहे, मार्केट एक साइड में बहुत तेजी से चला जाएगा, सेलिंग में पता नहीं कितना नुकसान हो जाएगा, ये एक रिटेलर की सोच बन रखी है। लेकिन एक्चुअली में हमने जो डाटा देखा था, हमने उस डाटा में साफ साफ ये देखा था, जो पिछला मैंने वीडियो डाला था कि पिछले सात आठ साल से हम देख रहे हैं कि मार्केट शुरुआत के कुछ घंटों में बारह बजे तक तो बिल्कुल ऐसे ही हलचल करके वहीं टाइम बिता देता है वॉलेटिलिटी के साथ में। उसके बाद में डायरेक्शन लेता है, एक डायरेक्शन में जाता है, फिर गिर जाता है, फिर दूसरे डायरेक्शन में जाता है, फिर अचानक से ऊपर की साइड चला जाता है, कहीं ना कहीं नीचे की साइड ही चला जाता है।
वो मोमेंटम इतना बड़ा नहीं होगा स्ट्रेच में जितना हम बेनिफिट ले पाए। हजार बारह सौ मोमेंट हमें मिल भी गया तो हमें उतना बेनिफिट नहीं मिलेगा जिसके टूटने पे जितना नुकसान मिलेगा, क्योंकि मार्केट में ये जो खौफ है ना, जैसे ही ये मोमेंटम हो गया, वो खौफ जैसे ही मिटेगा तो वैसे ही ये प्रीमियम बहुत जल्दी से अपने उस रेंज में आ जाएंगे, नॉर्मल रेंज में आने स्टार्ट हो जाएंगे। और जैसे ही वो नॉर्मल रेंज में आएंगे तो दोनों साइड के प्रीमियम गिरने स्टार्ट होंगे, कॉल के पुट के, क्योंकि जो एक्सपेक्टेशन रेंज करी जा रही है वो रेंज ही स्ट्रेडल का प्रीमियम तय करती है। और वो रेंज जैसे जैसे ये बजट की सारी चीजें निकलती जाएंगी तो ये रेंज घटती जाएगी, और ये रेंज घटेगी, ये बायर के लिए बहुत डेंजर है। आपने अगर पहले बाइंग करी है उसके बाद में ये रेंज घट रही है, क्योंकि रेंज तो ऑलरेडी मार्केट में खौफ है तो बढ़ी हुई है, तो अब क्या होगा, जब न्यूज आ गई है, चीजें हो चुकी हैं, जो होना हो चुका है, उसके बाद में ये तेजी से प्रीमियम गिरेंगे और बायर के लिए ये बहुत ही घातक है। अगर आपको प्ले करना है तो मैं आपको स्मार्टली प्ले करने का, मैंने एक वीडियो पिछला जो बनाया उसमें स्मार्ट गेम बताया था, बायर के लिए आप क्या हो सकता है, सेलर के प्रोस्पेक्टिव से क्या हो सकता है। अगर आप सेलिंग नहीं कर सकते तो मैंने बाइंग का प्रोस्पेक्टिव भी बताया था, बट लॉन्ग स्ट्रेडल, और वो भी आप मॉर्निंग में आके डाल दोगे, उसके बाद में दो चार घंटे तो वैसे ही वो प्रीमियम खाएगा। उसके बाद में अगर एक मोमेंटम भी आता है तो वो मोमेंटम में भी मार्केट स्ट्रेच्ड है, हमें इतना बेनिफिट नहीं मिल पाएगा। या तो हम सम टू सम में ज्यादा से ज्यादा डायरेक्शनली एक ही साइड मार्केट रह गया तो या तो हम सम टू सम गेम में निकल जाएंगे, क्योंकि मार्केट सीधा ऐसे तो रॉकेट होके नहीं जाएगा, मार्केट जाएगा एक स्विंग लेगा, एक स्विंग लेगा, फिर ऊपर जाएगा, फिर ऐसे करके जाएगा। तो ये जो स्विंग्स है ना, ये स्विंग्स प्रीमियम को ज्यादा तोड़ेंगे उस दिन, विशेषकर बजट वाले दिन पे जो स्ट्रेस मार्केट है, ठीक है। तो मैक्सिमम जो एक साइड में लोग भरे हुए हैं बाइंग की साइड, वहां पैसा नहीं मिलने वाला। स्मार्टली आप प्ले करो, स्मार्टली सोचो, बिहाइंड द गेम क्या यूट्यूब पे पता नहीं कैसे कैसे लोग वीडियो बना रहे हैं कि बाइंग करो, बाइंग करो, उस दिन बाइंग करो। मार्केट में ऑलरेडी प्रीमियम बढ़ चुका है तो कैसे बाई करोगे आप बताओ? जो प्रीमियम ने जो स्पाइक मारनी है वो मार चुका है, अब वो स्ट्रेच्ड है, उसमें बढ़ने की गुंजाइश से ज्यादा गिरने की गुंजाइश है। तो दूसरी साइड का प्रीमियम, हम कॉल की साइड बढ़ रहा है तो दूसरी साइड का प्रीमियम उससे तेज गति से गिरेगा, इसका मतलब हमें बेनिफिट नहीं हो रहा, हम बेनिफिट उठा ही नहीं पा रहे, तो हमें क्यों जाना बाइंग की साइड। अब हम देखते हैं कि अगर ये नए करें हम चार्ट, अगर थोड़ा बहुत देखो मार्केट में अभी बहुत ज्यादा पैनिकनेस है, मार्केट अभी कहीं भी जा सकता है, कोई एक ये नहीं पता कि मार्केट बाइंग की साइड जाएगा या सेलिंग की साइड जाएगा, ठीक है। और ये भी हो सकता है कि मार्केट घूम फिर के वहीं आ जाए, होना कुछ नहीं हो, वॉलेटिलिटी क्रिएट करे, पैसा कुछ भी ना मिले बायर को। और अगर ऐसा ऐसा करके थका के फिर कहीं मार्केट जाता तो वैसे ही पैसा नहीं मिलेगा हमें।
ठीक है, अब हम देख लेते हैं कि मार्केट में PRICE ACTION के अकॉर्डिंग हम क्या कर सकते हैं बजट वाले दिन पे। देखो मार्केट अभी एक चैनल में चल रहा है, मार्केट में कहीं ना कहीं बड़ी टाइम फ्रेम पे हमें कुछ कुछ सेलिंग की निशानियां भी मिल रही हैं, लेकिन अभी एक चैनल में, और ये चैनल लगभग यहाँ ब्रेक करने की कोशिश करिए, मार्केट अगर इसको ब्रेक करता है, चैनल को ब्रेक करके नीचे की साइड तो पोटेंशियल है नीचे काफी अच्छा जा सकता है। तो क्यों हम कॉल और पुट को बाय सेल करें? अगर हमें PRICE ACTION का पता है तो PRICE ACTION के अकॉर्डिंग जैसे ही ये लेवल टूटता है उसके बाद में हम इसमें सेलिंग की डायरेक्शन में क्यों नहीं आते? मतलब डायरेक्टली हम पुट बाय कर लेंगे, क्या बेनिफिट है? एक छोटे एसएल के साथ पुट बाय कर लेंगे, ठीक है, जाएगा तो एक छोटा एसएल जाएगा, प्रॉफिट मिलेगा बड़ा, लेकिन प्राइस और हमारा जो PRICE ACTION अगर हमें समझ में आता है उसके अकॉर्डिंग जैसे ये लेवल टूटता है, ये लेवल भी कंफर्म हो जाएगा, ये लेवल टूटेगा यहाँ से, अगर रिवर्स न लेके नीचे की साइड जाके अगर तोड़ता है तो हम नीचे की साइड प्ले करेंगे। और ऊपर की बात आती है तो ये लेवल तो इजीली, मतलब अगर जाना ही होगा मार्केट को काफी ऊपर हजार दो हजार पॉइंट, तो ये लेवल भी टूटेगा। अगर ये लेवल टूटता है तो हम वैसे ही बाइंग में प्ले कर सकते हैं। तो हमें डायरेक्शनली प्ले कर लेंगे, इसके बजाय बजाय हम कॉल और पुट को दोनों को स्ट्रेडल लॉन्ग स्ट्रेडल में डाल के नुकसान खाएं। क्योंकि मार्केट में अगर आईवी बढ़ी हुई है तो जैसे ही आईवी गिरेगी उस टाइम क्या होगा, लॉन्ग स्ट्रेडल का प्रीमियम बहुत जल्दी टूटेंगे, तब हम उस नुकसान को नहीं झेलेंगे, झेल पाएंगे। तो मतलब प्रोबेबिलिटी ऑफ विनिंग है ना बहुत कम है, बहुत कम, क्योंकि मैक्सिमम लोग बाइंग करके चल रहे हैं तो बाइंग में पैसा नहीं मिलेगा। और ऑलरेडी कई दिन से लोग बाइंग लगा के बैठे हैं, जिन्होंने पहले से ये मार्केट की स्ट्रेच होने से पहले से प्लान कर रखे होंगे ना, वो कुछ पेमेंट ले जाएं तो ले जाएं, लेकिन जो अभी आके मार्केट में कर रहे हैं, जो ऑलरेडी मार्केट स्ट्रेच है, वो क्या लेके जाएंगे? जो माल मलाई है वो तो लुट चुकी है, यानी कि पहले ही मार्केट स्ट्रेच हो चुका है, मार्केट में पहले ही वॉलेटिलिटी से प्रीमियम और रेंज बढ़ चुकी है। अब इससे ज्यादा क्या रेंज का आप बेनिफिट उठा पाओगे? नहीं उठा पाओगे। मार्केट अगर कहीं जाता ही है, हजार डेढ़ हजार पॉइंट भी चला जाता है तो भी आपको कोई खास बेनिफिट नहीं होने वाला। और मार्केट ने अगर थोड़ा सा वॉलेटिलिटी ज्यादा क्रिएट कर दी और ऊपर नीचे का काम किया तो ये सारा का सारा खेल उल्टा पड़ जाएगा। मेरे हिसाब से अगर आपको बेस्ट प्ले करना है ना, तो मैंने आपको बताया था नौ सत्रह से लेके नौ बीस के बीच में आप शॉर्ट स्ट्रेडल डालो बेखौफ, और बारह बजे के आसपास आप सावधान हो जाओ, एक बजे के आसपास आप काट लो। मेरा साफ कहना, एक बजे के आसपास काट लो, बारह बजे के आसपास सावधान हो जाओ। कोई भी PRICE ACTION अगर अपने को इंडिकेट कर रहा है कि मार्केट अभी मूव करने वाला है या कोई रेंज या कोई ब्रैकेट हमारा टूटता है, तो हमें इससे एग्जिट हो जाना, जो बेनिफिट मिले। मतलब बारह बजे के बाद में हमें अपने बेनिफिट को खोना नहीं है। बढ़ता हुआ दिखाई देता है ठीक है, अगर वो दो चार पांच परसेंट जितना भी हमारा मतलब जो जितना भी बेनिफिट हो रहा है उस बेनिफिट का दो चार पांच परसेंट अगर टूटने लगे तो आप एग्जिट हो जाओ, सेफ रहोगे।
तो सबसे सेफ प्लान है शॉर्ट स्ट्रेडल करना, ठीक है। लॉन्ग स्ट्रेडल इस मार्केट में बहुत डेंजर है। मैंने पर्टिकुलरली कल वीडियो बनाया, साफ साफ ये चीज बताई थी और उसी के उसी को लेके मेरे पास सवाल आ रहे थे, तो मैं सोचा कि एक वीडियो और बना देता हूँ। मार्केट बायर और सेलर का गेम है, ठीक है, तो हमें सावधानी से प्ले करना है, हमें समझते हुए प्ले करना है। वीडियो अगर मेरा कंटेंट पसंद आता है तो आप प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, जो भी आपका कमेंट में रीड करूंगा। धन्यवाद।